हेलो दोस्तों, मैं एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम उत्तराखंड के साहित्यकारों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, जिनमें से एक Shailesh matiyani जी हैं। Shailesh matiyani ji का जन्म 14 अक्टूबर 1930 को अल्मोड़ा के बाड़ेचीना में हुआ था। इनका मूल नाम रमेश चंद्र था। Shailesh matiyani ने विकल्प पत्रिका का प्रकाशन भी किया था। महाभोज कहानी के लिए उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का प्रेमचंद्र पुरस्कार मिला था इन्हें। मुठभेड़ उपन्यास के लिए इन्हें फणीश्वर नाथ रेणु पुरस्कार मिला था। Shailesh matiyani जी कहानी लिखने के भी शौकीन थे, जैसे इनके कहानी संग्रह हैं दो दुखों का एक सुख, चील, भविष्य और मिट्टी, हारा हुआ, बर्फ़ की चट्टानें, जंगल में मंगल, हत्यारे, नाच जमूरे नाच जैसी अन्य अनेक कहानियाँ इनके द्वारा लिखी गई थी। Shailesh matiyani के कुछ उपन्यास भी हैं जो निम्न प्रकार हैं, जैसे बोरी बल्ली से बोरी बंदर, कबूतर खाना, चौथी मुट्ठी, एक मूठ सरसों, भागे हुए लोग, छोटे छोटे पक्षी जैसे अन्य अनेक उपन्यास इनके द्वारा लिखे गए थे। तथा इन सब में से उनका पहला उपन्यास था बोरी बल्ली से बोरी बंदर था। ये Shailesh matiyani जी का छोटा सा जीवन परिचय है। ऐसे ही अन्य साहित्यकारों के बारे में भी जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें।